Hello, good morning all of you. सभी प्यारे साथियों को मेरा प्यार भरा नमस्कार। मैं Vivek Kumar UV competitions YouTube channel में आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, रोजाना की तरह मैं लेकर हाजिर हूं Daily Current Affairs GK। आज 14 मार्च 2020 के Current Affairs की हम बात करते हैं। साथियों, Daily Current Affairs के लिए यदि आपने हमारा चैनल UV Competitions Subscribe नहीं किया है तो UV Competition चैनल को Subscribe करें और साथ ही बेल आइकन दबाना ना भूलें, जिससे आपको हमारे द्वारा दिए गए अपडेट्स के नोटिफिकेशन मिलते रहे। इसके साथ ही साथ यह Current Affairs आप जो आपको मिलेगा वो एमसीक्यू क्वेश्चन यानी कि मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन में मिलेगा और साथ ही साथ उसका इंपॉर्टेंट पॉइंट्स मिलेंगे एक्सप्लेनेशन के साथ। साथियों, यदि आप राजस्थान जीके और मैकेनिकल इंजीनियरिंग पढ़ना चाहते हैं तो उसके लिए अनअकैडमी ऐप पर मुझे फॉलो करें। अनअकैडमी ऐप पर फॉलो करने का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आइए साथियों, शुरू करते हैं आज का important current affairs GK question संख्या फर्स्ट से। किस बैंक ने अपने सभी सेविंग बैंक अकाउंट्स यानी बचत बैंक खातों पर प्रति माह न्यूनतम बैलेंस मिनिमम बैलेंस चार्ज रखने पर लगने वाले चार्जेस को हटा लिया है? Option A State Bank of India, option B Andhra Bank, option C Bank of India और ऑप्शन डी केनरा बैंक। दोस्तों, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ने यानी कि एसबीआई ने अपने सेविंग बैंक अकाउंट्स पर यानी कि जो बचत बैंक खाते थे उन पर न्यूनतम बैलेंस चार्ज रख दिया था, यानी कि मिनिमम बैलेंस चार्ज रख दिया था और उन चार्जेस को अब हटा लिया गया है, जो कि स्टेट एसबीआई के मेट्रो, अर्ध शहरी और ग्रामीण क्षेत्रों में क्रमशः यानी कि मेट्रो शहरों में तीन हज़ार रुपये मिनिमम बैलेंस होना चाहिए था, अर्ध शहरी में दो हज़ार रुपये और ग्रामीण क्षेत्रों में एक हज़ार रुपये मिनिमम बैलेंस होना चाहिए था। यदि यह बैलेंस मिनिमम प्रति माह में नहीं होता था तो एसबीआई क्या करता था कि बैलेंस मेंटेन नहीं किए जाने पर टैक्स के साथ पाँच से पंद्रह रुपये का जुर्माना लगा रहा था। और सार्वजनिक क्षेत्र के बैंक ने प्रतिमाह औसत बैलेंस चार्जेस को हटाने के अलावा एसएमएस पर जो शुल्क लगता है वो भी माफ कर दिया है। अतः इस क्वेश्चन का राइट आंसर है option A State Bank of India SBI. Next question संख्या टू, किस भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान आईआईटी में प्रौद्योगिकी नवाचार केंद्र टेक्नोलॉजी इनोवेशन हब स्थापित किया जाएगा?
ऑप्शन ए आईआईटी दिल्ली में, ऑप्शन बी आईआईटी मुंबई में, ऑप्शन सी आईआईटी रोपड़ में और ऑप्शन डी आईआईटी मंडी में। दोस्तों इसका राइट आंसर है जो कि टेक्नोलॉजी इनोवेशन हब प्रौद्योगिकी नवाचार केंद्र आईआईटी मंडी में स्थापित किया जाएगा। Option D is right answer, IIT Mumbai, sorry IIT Mandi. तो प्रौद्योगिकी नवाचार केंद्र के माध्यम से आईआईटी मंडी में ह्यूमन कंप्यूटर इंटरैक्शन यानी कि एचसीआई अनुसंधान कार्यक्रम, डिजाइन और कंप्यूटर प्रौद्योगिकी इंटरफेस के विकास पर ध्यान केंद्रित होंगे। इसके अलावा यह प्रौद्योगिकी नवाचार केंद्र बहुविषयक साइबर फिजिकल प्रणालियों के राष्ट्रीय मिशन, National मिशन और inter disciplinary cyber physical system NMICPS के तहत की जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन संख्या थ्री, निम्नलिखित में से किस स्थान पर नागरिक उड्डयन पर होने वाली विंग्स इंडिया 2020 प्रदर्शनी लगाई गई है? Option A New Delhi, option B Jaipur, option C Hyderabad और ऑप्शन डी नागपुर। इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी हैदराबाद में विंग्स इंडिया 2020 प्रदर्शनी लगाई जाएगी या लगाई गई है। जो ये कार्यक्रम है विंग्स इंडिया 2020, इस कार्यक्रम का आयोजन नागरिक विमानन मंत्रालय द्वारा भारतीय विमानपत्तन प्राधिकरण एआई और भारतीय वाणिज्य एवं उद्योग परिसंघ फिक्की के साथ मिलकर हैदराबाद के तेलंगाना में किया जा रहा है। विंग्स इंडिया 2020 नागरिक उड्डयन बिजनेस प्रदर्शनी और एक एयर शो है जिसे दो साल में एक बार आयोजित किया जाता है और इस कार्यक्रम से नागरिक उड्डयन क्षेत्र को और टिकाऊ बनाने के लिए निरीक्षण, विश्लेषण और रोड मैप तैयार करने में मदद मिलेगी। नेक्स्ट क्वेश्चन संख्या फोर, निम्नलिखित में से किस बैंक ने नकदी समस्या से जूझ रहे यस बैंक के 7,250 करोड़ रुपए के शेयर खरीदने की घोषणा की है? Option A State Bank of India, option B Andhra Bank, option C Bank of India और ऑप्शन डी केनरा बैंक। अभी हाल ही में 5 मार्च को यस बैंक को केंद्र सरकार ने अस्थायी रूप से बंद कर दिया है और इस यह जो बैंक है वो नकदी की समस्या से जूझ रहा है और तो यस बैंक के 7,250 करोड़ रुपए के शेयर खरीदने की जिसने घोषणा की है वह बैंक है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया। तो right answer option A is State Bank of India. साथियों यह जो खरीद है रिजर्व बैंक द्वारा तैयार यस बैंक की पुनर्गठन योजना के मसौदों के अनुसार की जाएगी और इसमें यस बैंक जो है वो 725 शेयर 10 रुपये प्रति शेयर की दर से खरीदेगा तथा इस सौदे के बाद यस बैंक में भारतीय स्टेट बैंक की हिस्सेदारी उनचास फीसदी हो जाएगी।
रिजर्व बैंक ने एक मसौदा तैयार किया है, उसके अनुसार उनचास प्रतिशत से ज़्यादा हिस्सेदारी कोई खरीद नहीं सकता है। तो एसबीआई ने उसकी उनचास परसेंट हिस्सेदारी खरीद लेगा और उनचास परसेंट हिस्सेदारी यस बैंक में एसबीआई की होगी और इक्यावन परसेंट यस बैंक की होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन संख्या पाँच, किस राज्य की सरकार ने जल प्रबंधन प्रक्रियाओं में सुधार लाने और कृषि उत्पादकता बढ़ाने के लिए वर्ल्ड बैंक के साथ 80 मिलियन अमेरिकी डॉलर का ऋण समझौता किया है? ऑप्शन ए राजस्थान सरकार ने, ऑप्शन बी हिमाचल प्रदेश सरकार ने, ऑप्शन सी उत्तर प्रदेश सरकार ने और ऑप्शन डी मध्य प्रदेश सरकार ने। अभी हाल ही में जल प्रबंधन प्रक्रियाओं में सुधार लाने और कृषि उत्पादकता बढ़ाने के लिए केंद्र सरकार यानी कि भारत सरकार के मिल, साथ मिलकर हिमाचल प्रदेश की सरकार ने ने वर्ल्ड बैंक के साथ 80 मिलियन अमेरिकी डॉलर का ऋण समझौता किया है। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी हिमाचल प्रदेश। और जो ये इस ऋण की जो राशि है वो International Bank for Reconstruction and Development IBRD द्वारा मुहैया कराई जाएगी। और जो यह समझौता है इसके तहत यह ऋण राशि 14.5 यानी कि साढ़े चौदह वर्ष के लिए होगी, जिसमें पांच वर्षों की छूट अवधि भी शामिल है। नेक्स्ट क्वेश्चन संख्या छह, किस बॉलीवुड अभिनेता को आईडीएफसी फर्स्ट बैंक ने अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाए जाने की घोषणा की है? ऑप्शन ए शाहरुख खान को, ऑप्शन बी सलमान खान को, ऑप्शन सी अमिताभ बच्चन को और ऑप्शन डी अजय देवगन को। आईडीएफसी फर्स्ट बैंक ने अपना पहला ब्रांड एम्बेसडर बनाए जाने की जिसे घोषणा की है वो बॉलीवुड अभिनेता है अमिताभ बच्चन। तो option C is right answer, Amitabh Bachchan. IDFC जो फर्स्ट बैंक है इसकी स्थापना 2015 में मुंबई में हुई थी तथा इसके एमडी और सीईओ वी वैद्यनाथन है। आईडीएफसी जो बैंक है यह अपने ग्राहकों को बचत एवं चालू खाता, एनआरआई खाते, सैलरी खाते से लेकर होम और पर्सनल ऋण, छोटे कारोबार ऋण सहित कई अन्य सेवाएं मुहैया कराता है। नेक्स्ट क्वेश्चन संख्या सात, किस गोल्फ खिलाड़ी को साल 2021 के World Golf Hall of Fame में शामिल करने के लिए चुना जाएगा? Option A Tiger Woods, option B Gary Player, option C Bobby Jones और ऑप्शन डी आर्नोल्ड परमार। और इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए टाइगर वुड्स को। तो जो अमेरिका के गोल्फ खिलाड़ी है टाइगर वुड्स का चयन इस महीने चुने हुए गए दस फाइनल लिस्टों में से किया गया है। टाइगर वुड्स के द्वारा दुनिया भर में जीते गए रिकॉर्ड तिरानवे खिताब में बयासी अमेरिकी विजिट वीजीए टूर खिताब शामिल है। उन्होंने पिछले साल अप्रैल में मास्टर्स में अपना पंद्रहवां प्रमुख खिताब जीता था।
टाइगर वुड्स ने तीन बार कैरियर ग्रैंड स्लैम का खिताब अपने नाम किया है और 2000 2001 में टाइगर स्लैम का टाइटल हासिल किया, जब वह बॉबी जोन्स के बाद एक ही समय में सभी चार प्रमुख चैंपियनशिप खिताब जीतने वाले पहले गोल्फर बने थे। नेक्स्ट क्वेश्चन संख्या आठ, किस देश में दुनिया का पहला digital solution exchange cloud Gokadel launch किया गया है? ऑप्शन ए चीन में, ऑप्शन बी भारत में, ऑप्शन सी पाकिस्तान में, ऑप्शन डी अमेरिका में। और इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी भारत में दुनिया का पहला digital solution exchange cloud launch किया गया है। यह जो क्लाउड है यह दुबई की उभरती प्रौद्योगिकी कंपनी गोकडाल टेक्नोलॉजीज मरकड़ों का समूह का एक हिस्सा है। गोकडाल क्लाउड आधारित चार ए यानी ऑटोमेशन, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, एनालिटिक्स और ऑर्गमेटिव टेक्नोलॉजीज पर केंद्रित एक समाधान एक्सचेंज प्लेटफॉर्म है। यह जो क्लाउड है यह अपने ग्राहकों को सही उपकरण और सही प्रदाताओं के साथ साथ सही समाधान के लिए एक मंच पर लाता है और जो उन्हें अपने डिजिटल परिवर्तन पर निगरानी रखने में मदद करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन संख्या नौ, राष्ट्रीय अपराध record bureau national crime record bureau ने 12 मार्च को अपना कौन सा स्थापना दिवस मनाया है? ऑप्शन ए तीसवां, ऑप्शन बी पैंतीसवां, ऑप्शन सी अड़तीसवां और ऑप्शन डी उनतालीसवां। और इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी पैंतीसवां। जो केंद्रीय गृह राज्य मंत्री श्री नित्यानंद राय ने एनसीआरबी के स्थापना दिवस के अवसर पर crime multi agency centre crime Mac और राष्ट्रीय साइबर अपराध प्रशिक्षण केंद्र एनसीटीसी का उद्घाटन किया है। जो जघन्य अपराध और राज्य के सहयोग से संबंधित अन्य मुद्दों पर जानकारी साझा करने के लिए crime multi agency centres crime Mac की शुरुआत की गई है। नेक्स्ट और लास्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन संख्या दस, भारत देश को ग्लोबल एनिमल प्रोटेक्शन इंडेक्स 2020 में कौन से स्थान पर रखा गया है? ऑप्शन ए आठवां स्थान पर, ऑप्शन बी छठे स्थान पर, ऑप्शन सी चौथे स्थान पर और ऑप्शन डी दूसरे स्थान पर। इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी दूसरे स्थान पर ग्लोबल एनिमल प्रोटेक्शन इंडेक्स 2020 में भारत को रखा गया है। यह जो इंडेक्स है ग्लोबल एनिमल प्रोटेक्शन इंडेक्स अंतर्राष्ट्रीय पशु कल्याण चैरिटी वर्ल्ड एनिमल प्रोटेक्शन द्वारा जारी किया जाता है। एनिमल प्रोटेक्शन इंडेक्स जारी करने का जो उद्देश्य है, उद्देश्य क्या है कि अच्छा कर वाले देशों को प्रोत्साहित करना और पशु कल्याण नीति और कानून में कमजोर देशों को उजागर करना है।
इस इंडेक्स के नियम और कानून के अनुसार देशों को ए से जी यानी कि ए अधिकतम स्कोर और जी न्यूनतम स्कोर होने के आधार की रैंक दी जाती है और भारत को इस सूचकांक में सी स्कोर दिया गया है और भारत को यह स्थान स्पेन, मैक्सिको, फ्रांस और न्यूजीलैंड के साथ दिया गया है। इसके अलावा स्वीडन, यूनाइटेड किंगडम और ऑस्ट्रिया को अधिकतम स्कोर यानी कि ए के साथ शीर्ष स्थान पर रखा गया है। वर्ल्ड एनिमल प्रोटेक्शन की जो स्थापना थी वह वर्ष 1981 में की गई थी। तो वर्ष 1981 में इसका पहला और बार शुरुआत की गई थी और भारत को 2020 में दूसरा स्थान प्राप्त हुआ है। तो दोस्तों ये था आज का current affairs GK, जो कि आपकी सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण है। यदि आपको हमारे वीडियोस पसंद आते तो और हमारा कंटेंट अच्छा लगता है तो लाइक करें, अपना कमेंट दें, जो भी आपका कमेंट है अच्छा बुरा जैसा भी कमेंट है हमारे वीडियोज के बारे में अपना कमेंट करें, हमारे वीडियोज को अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और साथ ही साथ हमारे इस YouTube channel UV competitions को Subscribe करें। इसके अलावा मैं अनअकैडमी, इंस्टाग्राम और फेसबुक पर भी फॉलो करें। इस वीडियो का PDF डाउनलोड करने का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, वहां से आप इस वीडियो का PDF डाउनलोड कर सकते हैं जिसे आप फ्यूचर के लिए रख सकते हैं। Thank you so much, धन्यवाद, आपका दिन शुभ हो।